हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आज अपन बात करने वाले हैं digene syrup के बारे में। जी हाँ, ये है digene syrup. अगर आपको गैस की प्रॉब्लम है, बदहजमी की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, उसमें एक खतरनाक असरदार है ये, इस तरह से सीधी है। अब अपन बात करेंगे इसके अंदर है क्या क्या चीज़, कितने का इसकी कॉस्टिंग है, इसको कैसे use करना चाहिए, कितना use करना चाहिए, कब यूज़ करना चाहिए और इसको खरीदना सही है या नहीं, और नहीं है तो क्यों सही नहीं है। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसकी पैकिंग के बारे में। इसके दो flavour आते हैं, एक मिंट flavour, एक ऑरेंज flavour. दोनों ही लगभग सेम सेम से होते हैं, बस ये पुदीने का flavour होता है तो थोड़ा थोड़ा पुदीने का स्वाद आएगा, और थोड़ा ऑरेंज flavour होता है तो थोड़ा थोड़ा मीठा मीठा स्वाद आएगा। वो आपके मन की बात है, असर दोनों का एक जैसा ही है, ऐसा नहीं कि आपने अगर वो ले लिया तो उसमें कम आएगा या इसमें ज़्यादा आएगा, ऐसा कुछ। अब अपन दूसरी चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि इसके अंदर है क्या क्या चीज़। पहली चीज़, ये एबॉट कंपनी का है तो प्रोडक्ट भरोसेमंद है, आप इस पर भरोसा कर सकते हैं। दूसरी चीज़, इसके अंदर सबसे अच्छी बात जो गैस के लिए होती है, इसके अंदर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, जो गैस या पेट की प्रॉब्लम के लिए सबसे अच्छा फॉर्मूला है। तो आप समझ सकते हो कि अगर ये फॉर्मूला इसके अंदर है तो गैस या बदहजमी या फिर एसिडिटी इसके लिए कितनी खतरनाक असरदार हो सकती है। थर्ड पॉइंट, मैं सबसे बड़ी बात आपको बता देता हूं कि जब भी आपको गैस की प्रॉब्लम हो तब आपको ये कितना use करना है। ये पंद्रह एम एल का एक ढक्कन होता है, एक ढक्कन आपको सुबह शाम यूज करना है। लेकिन अगर आपको लगे कि प्रॉब्लम थोड़ी ज्यादा है तो आप इसको तीन बार भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये बहुत नॉर्मल है, आ, एक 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 दवाई की तरह है, मतलब आपके शरीर में कोई भी नुकसान नहीं देने वाली है। बट ये है कि कोशिश करें कि दिन में दो बार ही करें। और अगर आपको प्रॉब्लम ना भी है और आपने कुछ बाहरी खाना खा लिया है तो आप इसको दिन में एक बार यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल एज ए विश, इससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब अगले पॉइंट पर अपन आ जाते हैं कि इसकी प्राइस क्या होगी। देखो, इसकी एम आर पी है वन फोर्टी फोर, लगभग दो सौ एम एल की बोतल की एम आर पी एक सौ चौवालीस रुपये होती है। लेकिन आपको ये एम आर पी से नहीं खरीदना है। सबसे ज़रूरी बात मैं आपको यही बताता हूँ, अपने हर वीडियो में आगाह करता हूँ कि एम आर पी से नहीं खरीदना है। एक सौ चौवालीस रुपये एम आर पी है और इसकी मार्केट कॉस्ट है एक सौ दस या एक सौ पंद्रह, इससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। कोई शॉपकीपर अगर आपको बोल रहा है तो उसे बोलना, वो मान जाएगा। एक सौ पंद्रह लास्ट मैक्स टू मैक्स एक सौ बीस रुपये की आपको दे देगा, ठीक है। ये तो कॉस्ट की बात होगी। असली नकली की बात कर लेते हैं। सबसे मेन एबॉट कंपनी का लोगो आपको इसके ऊपर सेंटर पे दिखेगा। एबॉट कंपनी की ही खरीदनी है digene, ऐसा नहीं है डायना गायना करके कुछ अगर हो तो वो नहीं, एबॉट कंपनी की digene होती है। और सबसे ज़रूरी बात होती है digene के ऊपर वही आर वाला लोगो, रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क वाला, वो देख लेना। बाकी इसकी डुप्लीकेसी कम है तो अपन इसके बारे में आपको ज़्यादा ज्ञान नहीं देंगे।
एक और ज़रूरी पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, digene का ही टैबलेट भी आता है, एबॉट कंपनी का ही होता है, उसका टैबलेट भी आता है। आप चाहो तो इस प्रॉब्लम के लिए टैबलेट भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये मैं पर्सनल आपको एडवाइस करूंगा, सलाह दूंगा कि टैबलेट से ज़्यादा असरदार syrup होती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ digene की होती है, किसी भी कंपनी की टैबलेट से जल्दी असर syrup करती है। अगर आपको प्रॉब्लम थोड़ी तेज़ है, ज़्यादा है, तो आप टैबलेट की बजाय syrup प्रेफर करूंगा मैं आपको। आप syrup use करें, उससे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन थोड़ा आपको जल्दी मिलेगा। ये मेरा पर्सनल एडवाइस है। एक और मेरी पर्सनल एडवाइस कि अगर आप मुझसे पूछो कि syrup खरीदनी चाहिए या नहीं, तो मैं कहूँगा कोई संदेह नहीं है, कोई भी बेझिझक गैस, एसिडिटी, बदहजमी खरीद दो, खतरनाक असर है यार, खतरनाक। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगले किस प्रोडक्ट के बारे में आपको जानना है, किस वीडियो किस प्रोडक्ट का रिव्यू चाहिए, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार। Thank you so much.